Good morning students. Welcome to the online classes. Today we discuss about class 11th, subject biology, chapter number 5, morphology of flowering plant, lecture number 2. हमने अपने जो पिछले लेक्चर में लास्ट टॉपिक पढ़ा था वो टॉपिक था फंक्शंस ऑफ root, और उसके फंक्शन में हमने बात की थी कि सबसे पहले तो प्लांट पार्ट को रूट्स जो है वह इंचार्ज प्रोवाइड करता है, मतलब फूड मटेरियल प्रोवाइड करने का काम करता है। Absorption of water and mineral, पानी व मिनरल्स को एब्जॉर्ब करके प्लांट तक पहुंचाता है। थर्ड आता है synthesis of plant growth regulators, कि प्लांट को ग्रोथ करने के लिए जितने भी आयंस की रिक्वायरमेंट होती है वो सब रूट्स ही प्लांट तक पहुंचाने का काम करती है। तो इसके बाद हम जो अपना नेक्स्ट टॉपिक पढ़ते हैं वह टॉपिक है हमारा मॉडिफिकेशंस ऑफ root, के root की मॉडिफिकेशंस कौन-कौन सी होती है। कि सबसे पहले तो आता है फॉर फूड स्टोरेज, खाने को स्टोर करने के फॉर्म में किस टाइप की रूट्स अवेलेबल होती है। सेकंड आएगा हमारा मैकेनिकल सपोर्ट करने के लिए किस टाइप की रूट्स होती है। और थर्ड हमारा जो आता है वो आता है वाइटल और फिजियोलॉजिकल function, कोई स्पेशल function भी प्लांट में होते हैं उसको रिप्रेजेंट करने के लिए root का क्या मॉडिफिकेशन होता है। तो हम सबसे पहले बात करते हैं for food storage roots, roots के बारे में कि खाने को स्टोर करने वाली रूट्स का मॉडिफिकेशन क्या होता है। तो इसमें हमारे सबसे पहले जो आता है वह आता है फ्यूसीफॉर्म। फ्यूसीफॉर्म क्या है कि आपको कुछ ऐसी रूट्स ज़मीन के अंदर मिलेगी जो बीच में से तो फूली हुई होगी लेकिन इसके ऊपर और नीचे वाला हिस्सा बहुत ही पतला होगा। ऐसी कंडीशन वाली रूट्स को कहते हैं फ्यूसीफॉर्म टाइप की रूट्स। और ये आपको कहाँ मिलती है? रेडिश यानी कि मूली में, जिसका साइंटिफिक नेम है रेफेनस सटाइवस। आगे हम बात करते हैं सेकंड जो फूड स्टोर करती है उसका मॉडिफिकेशन है हमारे पास कॉनिकल शेप में। कॉनिकल में क्या होता है कि swollen at the base and gradually taper toward apex, कि इसमें ऊपर वाला हिस्सा तो अचानक बड़ा होता है और फिर वो धीरे धीरे पतला होता जाता है। वापस एक मिनट, कि इसके नीचे वाला हिस्सा, बेस की तरफ वाला हिस्सा स्वॉलन होता है और इसके अपेक्स वाला हिस्सा लगातार पतला होता जाता है। एग्जाम्पल हम कैरेट का देख सकते हैं जो कॉनिकल टाइप का मॉडिफिकेशन है। थर्ड आता है नेपीफॉर्म। नेपीफॉर्म क्या है, ज़रा इसको देखें कि swollen at base and suddenly taper toward the apex, कि बेस की तरफ तो फूला हुआ है लेकिन जैसे ही अपेक्स की तरफ आते हैं, नीचे की तरफ हम आते अपेक्स ऊपर वाले हिस्से की तरफ आते हैं तो वह अचानक पतला हो जाता है, जबकि कॉनिकल में देखा था कि धीरे धीरे पतला होता था, इसमें अचानक पतला हो जाता है, तो वो कंडीशन कहलाती है नेपिफॉर्म कंडीशन, जो हमको टर्निप में मिलती है, बीट रूट्स में मिलती है। ब्रेसिका रेपा ये एक प्लांट है, उसमें भी हमको ये चीज़ मिलती है, शलजम कह सकते हैं इसको हम, वो हमको दिखने में ऐसे ही दिखाई देती है। नेक्स्ट जो आता है ट्यूबेरियस टाइप का मॉडिफिकेशन, इसमें क्या होता है, किसी भी root का कोई फिक्स्ड शेप नहीं होता है, शेप हमेशा बदलता रहता है। जैसे एग्जाम्पल मिराबिलिस जलापा, जिसको फोर ओ क्लॉक प्लांट के नाम से भी जानते हैं। तो ये चार जो हमारे मॉडिफिकेशन थे, ये मॉडिफिकेशन थे हमारे tap root modification, fusiform, conical, napiform and tuberous. अब हम बात करते हैं हमारा जो नेक्स्ट है मॉडिफिकेशन, वो है adventitious roots modification. Adventitious roots के जो मॉडिफिकेशन होता है उसमें भी फर्स्ट पार्ट, पार्ट आता है ट्यूबेरियस का। कि ट्यूबेरियस की डेफिनेशन हमने ऊपर भी देखी थी कि इसका कोई डिफाइंड शेप नहीं होता। एग्जाम्पल स्वीट पोटैटो, आप शकरकंद को देखते हो तो उसका कोई भी फिक्स शेप आपको नहीं दिखाई देता, हर एक स्वीट पोटैटो का शेप अलग होता है। मैं अभी आपको कुछ बताना जा-, बताना चाहता हूँ कि टैप root और एडवांटाइटिस रूट्स क्या होती है, जो हमने पिछली क्लास में डिस्कस किया था। हमने देखा था कि टैप root जो किसी भी सीड के रेडिकल से डेवलप होती है उसको टैप root सिस्टम कहते हैं, जबकि प्लांट में रेडिकल को छोड़कर दूसरे किसी भी पार्ट से root डेवलप हो जाए तो वो एडवांटाइटियस रूट्स कहलाती है, है ना। तो हम अभी इस एडवांटाइटियस रूट्स के मॉडिफिकेशन पढ़ रहे थे, तो वापस हम लौटते हैं अपने टॉपिक पे। सेकंड जो एडवांटाइटियस रूट्स का मॉडिफिकेशन आता है वो आता है फैसिकुलेटेड। फैसिकुलेटेड क्या है कि अगर ट्यूबेरियस रूट्स ही आपको ग्रुप में दिखाई दे तो उस कंडीशन को कहते हैं fasciculated. Fasciculated means tuberous roots in groups present in plant are known, known as fasciculated types adventitious roots. Example dahlia and asparagus. Third हम मॉडिफिकेशन की बात करें तो वो आता है नोड्यूलोस। नोड्यूलोज क्या है, ज़रा इसको देखें तो ऐसी रूट्स जिसका टिप या ऊपर वाला हिस्सा फूला हुआ होता है तो उस कंडीशन को कहते हैं नोड्यूलोस। इसका एग्जाम्पल है mango ginger and arrow roots. आगे हम इस डायग्राम में हमको नोड्यूलोज रूट्स साफ दिख रही है, जिसका टिप वाला हिस्सा हमको फूला हुआ दिखाई दे रहा है। हम एक और एग्जांपल देखें कि नोड्यूलोज रूट्स जो है उसकी टिप वाला हिस्सा हमेशा फूला हुआ होता है। तो ये कंडीशन एक टाइप के एडवांटाइटिस रूट्स में हमको दिखाई देती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं एडवांटाइटिस रूट्स के मॉडिफिकेशन की। तो हमारे सामने आता है मोनिलीफॉर्म और ब्लीडेड टाइप का मॉडिफिकेशन। इसमें क्या होता है, roots swollen at regular intervals के कुछ एक फिक्स इंटरवल के बाद रूट्स फूली हुई होती है, बाद में वापस सिकुड़ी हुई कंडीशन आपको दिखाई देती है। मतलब एक रेगुलर इंटरवल के बाद अगर फूली हुई कंडीशन हमको दिखाई दे तो वो मोनिलीफॉर्म या बीडेड टाइप का मॉडिफिकेशन है, जो हमको किस में दिखता है, डायोस्कोरिया प्लांट में, जिसको बिटर मेलन के नाम से भी जानते हैं। मोनिलीफॉर्म की खासियत मैंने बताई, रेगुलर इंटरवल के बाद फूली हुई होती है, जो आपको कुछ इस डायग्राम में भी शो हो गई है और इस डायग्राम में भी हमको अच्छे से दिखाई दे रही है कि रेगुलर इंटरवल के बाद रूट्स का जो पार्ट है वो क्या है, फूल जाता है। वो कंडीशन कहलाती है मोनिलीफॉर्म कंडीशन। नेक्स्ट हम बात करते हैं एन्यूलर टाइप का root modification की। एन्यूलर टाइप में क्या होता है, roots have ring like structure, कि आप बहुत सारे रिंग्स को एक के ऊपर एक रख दोगे तो जो स्ट्रक्चर बनता है वो स्ट्रक्चर एन्यूलर टाइप के मॉडिफिकेशन में होता है। और इसका एग्जाम्पल है सिफिलस एंड इपेकैकुओनिया। तो ये हमारा एन्यूलर टाइप का मॉडिफिकेशन था। इसमें आपको एन्यूलर टाइप की रूट्स आपको दिखाई देगी, जिसमें बहुत सारी रिंग्स जो है एक के ऊपर एक रखी गई है। तो ये रिंग लाइक स्ट्रक्चर हमको एन्यूलर टाइप का root modification दिखाई देता है। ये जो हमने दो चीज़ें पढ़ी थी, एक तो टैप root के मॉडिफिकेशन, एक एडवांटाइटिस रूट्स के मॉडिफिकेशन, ये दोनों फूड स्टोर करने वाले मॉडिफिकेशन थे। हम क्या पढ़ गए थे, मॉडिफिकेशंस ऑफ root, जिसमें फर्स्ट था root फॉर फूड स्टोरेज, खाने को स्टोर करने वाली रूट्स कौन-कौन सी थी, जिसमें हमने टैप root को पढ़ लिया, एडवांटाइटिस रूट्स के मॉडिफिकेशन पढ़ लिए। अब हम जो पढ़ने जा रहे हैं वह पढ़ने जा रहे हैं मैकेनिकल सपोर्ट्स करने वाले root के मॉडिफिकेशन क्या होते हैं। बच्चों, आपके कंपटीशन एग्ज़ाम में देखें या फिर आपके इलेवेंथ के एग्ज़ाम्स में देखें तो इसमें इनके एग्जाम्पल्स से रिलेटेड क्वेश्चंस हमेशा बनता है। तो आपको हर एक नाम और इनकी पहचान साथ में इसका एक एग्जाम्पल भी याद रखना पड़ेगा ताकि आपको कोई दिक्कत न आए। तो इसमें हम देखें तो इसमें सबसे पहला जो आता है वह आता है प्रॉप root. प्रॉप root क्या है जरा देखें तो इसको।
कि इसमें लिखा है modified adventitious roots that arise from the branches of tree, कि एडवांटाइटिस रूट्स का ऐसा मॉडिफिकेशन जो किसी ट्री में, पेड़ में उनकी ब्रांचेस से निकलती हो, मतलब ऐसी जड़ें, ऐसी रूट्स जो उसकी ब्रांचेस यानी कि शाखाओं से निकलकर ज़मीन में जाती है और फिर प्लांट को मैकेनिकल सपोर्ट करती है, तो वो कहलाती है प्रॉप रूट्स। दिखने में कैसी होती है ज़रा हम देखें। ये एग्जाम्पल है हमारा बेनियन ट्री का, यानी कि बरगद के पेड़ का। इसको आप देखते हो तो इसमें ये जो ब्रांचेस निकलती है, उन ब्रांचेस से जड़ें निकलकर ज़मीन में जाती है और फिर इस प्लांट को मैकेनिकल सपोर्ट देने का काम करती है, ताकि ये प्लांट अपनी जगह पर स्थिर रह पाए, फिक्स रह पाए। तो ये कहलाती है प्रॉप रूट। आगे देखते हैं हम सेकंड मॉडिफिकेशन जो मैकेनिकल सपोर्ट का है। स्टिल्ट रूट क्या है कि these are modified adventitious roots arising from the basal node of stem, कि किसी भी पौधे के स्टेम के बेस वाले हिस्से से जड़ें निकलकर तिरछी तौर पर ज़मीन में चली जाए और फिर उस प्लांट को मैकेनिकल सपोर्ट दे, तो वह कहलाती है स्टिल्ट रूट, जो हमको मेज़ में मिलती है, जिस जिया मेज़, सेकेरम ऑफनिसेरम जिसको शुगर केन कहते हैं उसमें मिलती है, एंड सोरगम में मिलती है। क्या है जरा हम देखें तो इसको, ऐसी रूट्स जो आपको इस डायग्राम में देखने को मिल रही है, हर एक डायग्राम में उसके बेस वाले हिस्से से जड़ें निकल रही है और तिरछी आकर ज़मीन के अंदर चली जा रही है, जिससे क्या है प्लांट को मैकेनिकल सपोर्ट मिलता है। तो ये जो टाइप की रूट होती है उसको बोलते हैं स्टिल्ट रूट्स, है ना। तो आगे हम बात करते हैं क्लिम्बिंग रूट्स की, कि these roots arise from node और internode and help in climbing, कि कुछ ऐसी जड़ें हैं जो प्लांट में नोड्स और इंटरनोड से डेवलप होती है और उस प्लांट को क्लिम्बिंग यानी कि ऊपर चढ़ाने में हेल्प करती है, उसको कहते हैं क्लिम्बिंग रूट्स। एग्जाम्पल है इसका बीटल। क्या है ज़रा देखें इसको भी। ये देखो आप इस डायग्राम में जब देखते हैं तो नोड और इंटरनोड से छोटी-छोटी रूट्स निकलती है जो किसी बेस के ऊपर चिपक कर प्लांट को ऊपर चढ़ाने में हेल्प करती है। क्या आपने कुछ ऐसे पौधे देखे होंगे जो क्या है किसी दीवार के सहारे या फिर किसी दूसरे प्लांट के सहारे ऊपर की तरफ आ, कह सकते हैं मूवमेंट करते हैं, चढ़ते हैं ऊंचाई पर, तो उसको कहते हैं क्लिम्बिंग रूट्स। तो हम बात करते हैं नेक्स्ट की।
नेक्स्ट जो हमारा है वह है क्लिंगिंग रूट्स। वो तो था क्लिम्बिंग, अब आता है क्लिंगिंग। इसके बारे में हम बात करें तो these roots are also arise from either node और internode and help the plant to attach to the substratum. Example Ficus pumila, Betel and Vanda and IVY. इसे जैसे आप देख सकते हैं कि इसको हिंदी में पकड़ जड़ के नाम से भी जानते हैं और ये भी नोड इंटरनोड से डेवलप होती है और डेवलप होने के बाद इस तरीके से फैलती है कि नीचे की तरफ उसे जो भी बेस मिल जाए उसको टाइट जकड़ देती है। उसको पकड़ने वाली ये जो रूट्स है वह क्लिंगिंग रूट कहलाती है। अभी हमने देखा था climbing roots and clinging roots. Climbing roots क्या करती थी? प्लांट को ऊपर की तरफ चढ़ाने का काम करती थी, जबकि क्लिंगिंग रूट्स क्या है, वो भी नोड इंटरनोड से डेवलप होती है, लेकिन यह केवल उस प्लांट की पकड़ को मजबूत बनाती है कि वह किस बेस से जुड़ा हुआ है। नेक्स्ट जो हमारा टाइप है वो है buttress roots. Buttress buttress roots क्या होती है, जरा इसको देखें तो these roots arise from the base of the tree and look like plants of wood. इसमें क्या होता है कि जो कोई पेड़ होता है उस पेड़ के बेस वाले हिस्से से रूट्स निकलती है और चारों दिशाओं में इस तरीके से फैल जाती है जैसे वह उनके ही कह सकते हैं कि शाखाएं या ब्रांचेस हो। ये आपको एग्जाम्पल सिल्क कॉटन ट्री जिसको बॉम्बेक्स के नाम से जानते हैं उसमें मिलती है। और आपको इसका एक और एग्जाम्पल हम बताएं तो सेमल एंड टर्मिनेलिया इसके कुछ एग्जाम्पल्स है। ये कैसी दिखती है जरा इसको देखें हम। जैसे आप इनको देखते हो इस डायग्राम में तो आपके सामने ये देखो सबके बेस से जड़ें निकलकर चारों दिशाओं में फैलती है, ये कहलाती है बट्रेस्ड रूट्स। नेक्स्ट हम बात करते हैं फ्लोटिंग रूट्स की, कि फ्लोटिंग रूट्स क्या होती है कि these are spongy roots which which arise from branches and help the floating. के ये एक टाइप से स्पंज के जैसी रूट्स होती है जो किसी भी प्लांट को पानी की सरफेस पे तैरने में मदद करती है। कहते हैं कि कोई एक्वेटिक प्लांट जो है वो पानी की सरफेस पे क्यों तैर रहा है, उसको तैरने में हेल्प कौन करती है, यह फ्लोटिंग रूट्स। एग्जाम्पल है इसका जसिया। देखें इसको, इसमें हम देख पाते हैं कि ये जो ऐसी रूट्स है वह फ्लोटिंग रूट्स का एग्जाम्पल्स है जो प्लांट को पानी की सरफेस में तैरने में हेल्प करती है। नेक्स्ट हम बात करें आगे तो हमारे सामने आता है कॉन्ट्रैक्टाइल रूट्स। क्या है कॉन्ट्रैक्टाइल रूट्स, जरा इसके बारे में देखें तो कॉन्ट्रैक्टाइल रूट्स की बात करें तो इनमें सिकुड़ने की कैपेसिटी 60 से 70 परसेंट तक होती है कि यह 60 टू 70 परसेंट सिकुड़ जाती है और जब इनको रिक्वायरमेंट होती है तो यह मिट्टी में वापस गहराई में फैल जाती है। तो इस टाइप की जो रूट्स होती है वो कॉन्ट्रैक्टाइल रूट्स कहलाती है, जो अपने नेचर के अकॉर्डिंग जब उसको रिक्वायरमेंट होती है तो वापस मिट्टी में गहराई में चली जाती है, नहीं तो वापस सिकुड़ जाती है। ये आपको सेफ्रॉन में दिखाई देती है, केसर में दिखाई देती है, कैना में दिखाई देती है एंड ओनियन प्याज के अंदर आपको दिखाई देती है। प्याज का जो साइंटिफिक नेम है, ओनियन का साइंटिफिक नेम वो है एलियम सेपा। एक छोटा मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चन आपके कंपटीशन में आ सकते हैं कि जो पेडेनस प्लांट है उसमें मल, मल्टीपल रूट कैप्स पाई जाती है, जबकि वोल्फिया एक ऐसा प्लांट है जिसमें कोई भी रूट कैप नहीं पाई जाती है और यह सबसे छोटा एंजियोस्पर्म भी है, smallest angiosperm in plant kingdom is Wolffia. वापस एक मिनट, रूट कैप क्या होती है? रूट के आगे वाला हिस्सा एक टोपी के जैसा होता है जिसको रूट कैप कहते हैं, और वह जब रूट ग्रो करती है मिट्टी के अंदर तो उसको डैमेज होने से बचाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं रूट थ्रॉन्स की। रूट थ्रॉन्स क्या होते हैं, लेकिन इससे पहले हम थोड़ा कॉन्ट्रैक्टाइल रूट्स की रियल इमेज देख लें कि ये कैसी होती है जो सिकुड़ सकती है और फैल सकती है। ये आपको लगभग कुछ इस टाइप की दिखाई देती है कॉन्ट्रैक्टाइल रूट्स, जिसमें खींचने की यानी कि सिकुड़ने की और फैलने की कैपेसिटी पाई जाती है। तो आगे हम बात करते हैं रूट थ्रॉन्स की कि these are hard, thick and pointed thorn which also help in climbing. Example pothos, जिसको हम मनी प्लांट भी कहते हैं। रूट थ्रॉन्स क्या होते हैं? मनी प्लांट में जब आप उसकी रूट्स को देखते हो तो वहाँ पे बहुत से ही हार्ड, थिक और पॉइंटेड नुकीले स्ट्रक्चर निकले हुए होते हैं जो कांटे के जैसे होते हैं, और वो क्या करते हैं, किसी बेस से चिपक कर प्लांट को आगे बढ़ाने में हेल्प करते हैं। तो ये जो स्ट्रक्चर है वह रूट थ्रॉन्स कहलाता है। देखें तो ज़रा कैसा दिखता है यह रूट थ्रॉन्स। ये देखिए आप इसमें कि ये आपको बहुत सारी ऐसी रूट्स दिखाई देगी जिसपे कांटे बने हुए हैं, और ये कांटे क्या करते हैं, प्लांट को ऊपर चढ़ाने में हेल्प करते हैं। रूट थ्रॉन्स आपको ऐसे दिखाई देंगे जहाँ पे आपको छोटे-छोटे कांटों के जैसे स्ट्रक्चर रूट के ऊपर बने हुए दिखाई देते हैं, जो प्लांट को क्लिम्बिंग कराने में भी हेल्प करते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं लीफ रूट्स। लीफ रूट्स क्या है? These roots are present at the margin of leaves, कि किन्हीं किन्हीं प्लांट में पत्तियों के किनारों से भी जड़ें डेवलप हो जाती है, वो कहलाती है लीफ रूट्स, जो हमको ब्रायोफिल्म में दिखाई देता है। अभी तक हमने जितनी भी रूट्स देखी थी वो स्टेम से डेवलप होती थी या फिर बीज के नीचे वाला जो रेडिकल है उससे डेवलप होती थी, लेकिन लीफ रूट्स क्या होती है, पत्तियों की मार्जिन से डेवलप होती है। कैसे ज़रा देखें इसको।
ये हम देखते हैं इसमें तो हमको कई ऐसी रूट्स दिखाई देती है जो पत्तियों की मार्जिन से डेवलप होती है। ये देखिए यहाँ पे छोटी छोटी और लीफ बन गई, जिससे क्या है कि रूट्स डेवलप हो जाती है। ये देखिए आप इसमें आसानी से आपको पता चलेगा कि रूट कैसे डेवलप हुई। ये देखिए इसमें कि ये लीफ इसके किनारे से छोटी छोटी लीव्स और निकली, लीफलेट्स कहते हैं इन्हें, और निकले और उनसे छोटी छोटी रूट्स नीचे की तरफ डेवलप हो गई। तो स्टूडेंट्स, इसी के साथ आज हम अपना टॉपिक यहाँ पे ख़त्म करते हैं। हम अपनी अगली क्लास में इससे आगे का टॉपिक पढ़ेंगे। वो टॉपिक है modification for vital and physiological functions, कि रूट के ऐसे फंक्शंस देखेंगे जो उसकी फिजियोलॉजी को बदलते हैं। रूट के मॉडिफिकेशन हम उसके बारे में पढ़ेंगे। तो आज के लिए इतना ही। Thank you.